नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar Tak. मैं हूं आपके साथ सुकन्या सिंह। इस वीडियो में हम आपको एक नौकरी के विषय में जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप ग्रेजुएट हैं और आप अधिकारी बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद अहम है। ये जानकारी बेहद अहम है। बिहार सरकार के अंतर्गत एक विभाग में अधिकारी बनने का आपके पास मौका है और इसके लिए कोई खास योग्यता या स्पेशल योग्यता की जरूरत नहीं है। किसी भी विषय में अगर आप स्नातक हैं, ग्रेजुएट हैं, तो आप इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए इस पद से जुड़ी कुछ और जानकारी हम आपको देते हैं। ये जो बहाली है इसके लिए किसी लिखित परीक्षा की जरूरत नहीं होगी। आपको सिर्फ आवेदन करना है और साक्षात्कार या इंटरव्यू के आधार पर आपकी बहाली की जाएगी। चलिए सैलरी कितनी मिलेगी ये अब आपको बता देते हैं। अगर आपका चयन होता है तो तैंतीस हजार रुपए आपको वेतन मिलेगा और साथ ही सरकारी अवकाश के अलावा साल में पंद्रह दिनों का आकस्मिक अवकाश भी आपको मिलेगा। भर्ती प्रक्रिया की पूरी जानकारी के लिए एक वेबसाइट भी बेहद अहम है। चलिए उस वेबसाइट के बारे में भी आपको बताते हैं। आप नेहरू युवा केंद्र की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अधिसूचना को देख सकते हैं। चलिए अब योग्यता और अन्य शर्तों को भी जान लेते हैं। इन पदों के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता स्नातक पास है। इसके अलावा अभ्यर्थी को स्वच्छता और जल प्रदूषण जैसे मुद्दों पर काम करने का कम से कम दो साल का अनुभव होना चाहिए। अभ्यर्थी को कंप्यूटर और इंटरनेट की जानकारी के साथ ही बातचीत में भी अच्छा होना चाहिए। अभ्यर्थी को हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा अच्छे तरीके से आनी चाहिए। पहली जनवरी 2021 तक जिस भी व्यक्ति की आयु 35 साल या उससे कम है वो इस पद के लिए योग्य हैं और आवेदन कर भी सकते हैं अगर स्नातक हैं और बाकी क्वालिफिकेशन को फुलफिल कर रहे हैं तो। अब चलिए आपको बताते हैं कि बिहार के वो जिले कौन-कौन से हैं जहां के लिए भर्ती होना है। बिहार के बेगूसराय, भोजपुर, कटिहार, खगड़िया, लखीसराय, समस्तीपुर, सारण, दरभंगा और कैमूर जिले में NYKS के अंतर्गत जिला योजना पदाधिकारी की बहाली होनी है। इन अधिकारियों का काम गंगा की स्वच्छता के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में कई तरह के कामों को करना और गतिविधियों को चलाना है। नेहरू युवा केंद्र संगठन की तरफ से ये तमाम भर्ती हो रही है। भारत सरकार के युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के अंतर्गत ये एक संगठन है। इसका कार्यालय देश के हर जिले और प्रदेश मुख्यालय में होता है। ये संगठन ग्रामीण युवाओं को विभिन्न मुद्दों पर जागरूक करते हुए उनके व्यक्तित्व का विकास करने में मदद करता है। चलिए अब तारीख नोट कर लेते हैं। 28 मार्च तक इस पद के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। चलिए साथ ही आपको बताएं कि अगर आप भी नौकरी की तलाश कर रहे हैं, आपको भी रोजगार की जरूरत है, तो सुबह सात बजे आपके लिए खास हम नौकरी से जुड़ी किसी वैकेंसी के बारे में पूरी जानकारी लेकर आते हैं। उसमें आपको बताते हैं कि उस पद में योग्यता क्या कुछ चाहिए, अप्लाई कैसे करना है और सैलरी कितनी मिलेगी, ये भी जानकारी हम आपको देते हैं। तो अगर आप भी नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो हमारे सभी डिजिटल प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, ताकि जैसे ही कोई जानकारी नौकरी संबंधी आती है सबसे पहले वो जानकारी सटीक तरीके से आप तक पहुंचे। साथ ही बिहार की खबरों के लिए आप देखते रहिए Bihar Tak.